हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से शिक्षण अभिवृत्ति वाले यूनिट से, जिसको इंग्लिश में Teaching Aptitude कहते हैं, तो इस यूनिट से हम शिक्षण के विभिन्न स्तर का जो महत्वपूर्ण हमारा टॉपिक है इसको कवर करने वाले हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको क्लास प्रोवाइड कर रहा हूं। इससे पहले भी मैंने दो क्लासेज आपको प्रोवाइड किए हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने उसमें जो भी टॉपिक था उसको एक्सप्लेन किया। एक तो आपका शिक्षण की प्रकृति या विशेषताओं के बारे में मैंने पहला एक तरीके से इंट्रोडक्शन कह लीजिए, शिक्षण अभिवृत्ति यूनिट का आपका पहला वीडियो था। फिर दूसरे वीडियो में मैंने शिक्षण की अवधारणाओं के बारे में आपको बताया था। और आज की इस वीडियो में हम मैं आपको शिक्षण के जो विभिन्न स्तर हैं, जिसमें आपका मेमोरी लेवल है, अंडरस्टैंडिंग लेवल है, फिर उसके बाद से रिफ्लेक्टिव लेवल है, इसको डिटेल में आपको समझाऊंगा। ये आपका सिलेबस में मेंशन है और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा और लास्ट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि क्लास कैसी रही। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में सबसे पहले हम तो ये समझने का प्रयास करेंगे कि शिक्षण का स्तर आखिर क्या होता है। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा। एक छोटे बच्चे की तुलना में एक वयस्क इंसान जो है ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को कंजप्शन कर सकता है, ज़्यादा अच्छे तरीके से चीज़ों को समझ सकता है। लेकिन एक छोटा बच्चा उसके तुलना में जो वयस्क इंसान है वो उतनी तेज़ी से इन्फॉर्मेशन को जो है कंजप्ट नहीं कर सकता, न चीज़ों को समझ सकता। तो उसके लिए अलग-अलग शिक्षण के स्तर बनाए गए कि अगर इस एज ग्रुप में या इस लेवल पे कोई बच्चा है या विद्यार्थी है तो उसको इतनी ही इन्फॉर्मेशन देनी है या इस तरीके से उसको शिक्षण कार्य करना है ताकि वो उतनी इन्फॉर्मेशन को अच्छे तरीके से कंजप्ट कर सके। तो I hope कि आपको क्लियरली ये समझ में आ रहा होगा कि आखिर ये शिक्षण का स्तर क्या है। तो देखिए, अलग-अलग लेवल पे जो है शिक्षण का काम होता है। जैसे कोई छोटा छात्र है, मान लीजिए जो क्लास फाइव में है, थ्री में है, फोर्थ में है, तो उनको जो है हायर एजुकेशन के बारे में नहीं पढ़ाया जाएगा। जो अपर लेवल के जितने भी इंफॉर्मेशन या नॉलेज होंगी उनको उन्हीं के लेवल की नॉलेज जो है देने के प्रयास किया जाएगा, क्योंकि उनका स्तर जो है अभी पहले प्राइमरी लेवल कह लीजिए या जो मेमोरी लेवल है उस लेवल का होता है। तो अभी मैं डिटेल में एक एक करके जैसे मैं आपको बताऊंगा कि स्मृति स्तर में क्या जो है बताने का प्रयास किया जा रहा है, फिर अवबोध स्तर में, फिर उसके बाद से चिंतन स्तर में। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, सारा कुछ पॉइंट टू पॉइंट है और मैं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको क्लियर करता हुआ चलूँगा। जैसे देखिए, शिक्षाविदों ने शिक्षण को विभिन्न स्तरों पर परिभाषित करने का प्रयास किया है और शिक्षण का मुख्य उद्देश्य जो है अधिगम होता है। तो अलग-अलग शिक्षाविद जो हैं वो शिक्षण को कई अलग-अलग स्तरों में पहले से भी परिभाषित करते आ रहे हैं, लेकिन मुख्य रूप से इसको तीन भागों में यहाँ पर अलग किया गया है या तीन स्तर में इसको डिवाइड किया गया है, जिसमें मैंने आपको बताया अभी। फिर उसके बाद से शिक्षण का जो मुख्य उद्देश्य होता है अधिगम। अगर शिक्षण होगा तो अधिगम होगा। देखिए बिना अधिगम हुए शिक्षण पॉसिबल नहीं, शिक्षण होगा जहां पर वहां पर अधिगम जरूर होगा, ये आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पर मैंने बताया कि एक शिक्षक विषय वस्तु को निम्न तीन स्तरों के माध्यम से छात्रों तक पहुंचाना चाहता है। याद रखना है कि अगर आप एक शिक्षक हैं या शिक्षण कार्य कर रहे हैं तो आप तीन स्तरों के माध्यम से छात्रों तक जो है ज्ञान को पहुंचाने का काम करते हैं, जिसमें सबसे पहले आपका आता है, यहां पर याद रखना है, स्मृति स्तर, मेमोरी लेवल। इसके बारे में डिटेल में मैं बताऊंगा, अभी मैं आपको बता रहा हूं ये तीनों स्तर के बारे में। दूसरा है आपका अवबोध स्तर, जिसको इंग्लिश में अंडरस्टैंडिंग लेवल कहते हैं, और तीसरा है चिंतन स्तर, जिसको इंग्लिश में यहाँ पर रिफ्लेक्टिव लेवल कहते हैं। तो ये आपका लास्ट पॉइंट होता है। यहाँ पर जो छात्र होते हैं उनको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हो जाती है, बहुत चीज़ों के बारे में बोध हो जाता है, फिर वो अपने आप से भी जो है ज्ञान का सृजन कर सकते हैं और तथ्यों को समझ सकते हैं, चिंतन मनन सब कुछ कर सकते हैं। ये लास्ट जो स्तर आपका होता है चिंतन या रिफ्लेक्टिव लेवल। तो उम्मीद करता हूं कि आपको शिक्षण स्तर आखिर क्या है वो समझ में आया। शिक्षण के जो विभिन्न स्तर है वो भी मैंने बताया, वो भी आपको क्लियर हुआ। अब एक एक करके हम सारे चीज़ों को डिटेल में समझते हुए चलेंगे। देखिए स्तर का मतलब आप अलग-अलग लेवल पे चीज़ों को देने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे कि आप बहुत सारा काम है एक ही बार में उसे नहीं कर सकते, तो उसे छोटा-छोटा पार्ट में डिवाइड करके सारे काम को करते हैं। तो जैसे मान लीजिए कोई फिजिकल एक्सरसाइज ही आप कर रहे हैं, तो पहले दिन से ही आप हैवी वर्कआउट नहीं कर सकते। पहले दिन आप हल्का वर्कआउट करोगे, फिर धीरे-धीरे आपकी जो कैपेबिलिटी बढ़ती जाएगी तो आप ज़्यादा वर्कआउट करोगे। तो उसी प्रकार से यहाँ पर कोई छात्र है तो उसको सबसे पहले मेमोरी लेवल का जो है ज्ञान दिया जाता है, फिर उसके बाद से अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंडिंग लेवल का जो है टीचिंग उसके लिए किया जाता है, फिर उसके बाद से चिंतन स्तर का। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अब अगली स्लाइड में हम जो है स्मृति स्तर का जो शिक्षण है उसे समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में जो है हम स्मृति स्तर के बारे में जो है जानने का प्रयास करेंगे। इंग्लिश में मैंने आपको बता दिया, इसको मेमोरी लेवल कहा जाता है। सब कुछ मैंने पॉइंट टू पॉइंट लिख रखा है, सब कुछ आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। सबसे पहले तो हम जानते हैं कि शिक्षण के स्मृति स्तर के जो मुख्य प्रस्तावक हैं वो हर्बर्ट महोदय हैं, याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि शिक्षण के स्मृति स्तर के जो है मुख्य प्रस्तावक, यानी इन्होंने कहा कि स्मृति स्तर का जो है शिक्षण होना चाहिए, तो ये मुख्य प्रस्तावक आपके हर्बर्ट महोदय हैं। फिर उसके बाद से नेक्स्ट पॉइंट में मैंने आपको बताया कि यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की प्रारंभिक चरण है। भाई प्रारंभिक चरण क्यों ना हो, मेमोरी लेवल की जो टीचिंग है सबसे पहले जिसमें कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठाया जाता है, क्योंकि पूरी तरीके से दिमाग खाली होता है, वहां पर किसी भी इंफॉर्मेशन का जो है स्टोरेज नहीं होता है, तो उसमें नॉलेज डाला जाता है इंफॉर्मेशन, उसके बाद ही वो चीज़ों का बोध कर पाएगा, जो नई जो नेक्स्ट हमारा स्तर है उसमें चला जाएगा। फिर उसके बाद से जो नेक्स्ट पॉइंट है कि यह तथ्यों को कंठस्थ और अभ्यास करने के लिए प्रेरित करता है। देखिए यहाँ पर कोई सवाल जवाब की बात नहीं है, क्योंकि किसी भी प्रकार का ज्ञान मस्तिष्क में छात्र के नहीं होता है, जो आपका यहाँ पर मेमोरी लेवल होता है, तो इसमें चीज़ों को कंठस्थ कराया जाता है, चाहे अल्फ़ाबेट हो गया, चाहे आपके वर्णमाला हो गया, इस तरीके से चीज़ों को कंठस्थ कराया जाता है, फिर उसका प्रयोग करने बताया जाता है। मतलब आगे जो लेवल जाएगा उसमें इंफॉर्मेशन को इन्हेंस किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। तो अभी फ़िलहाल में याद रखना है कि स्मृति स्तर पे दो चीज़ें की जाती है, कंठस्थ चीज़ों को कराया जाता है और अभ्यास कराया जाता है। क्यों कराया जाता है? क्योंकि पूरी तरीके से मस्तिष्क खाली होता है, उसके पास किसी भी प्रकार का इंफॉर्मेशन नहीं होता है। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट हमारा है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया मूलतः उद्दीपन प्रतिक्रिया मानी जाती है। याद रखना है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो होती है वो मूलतः उद्दीपन प्रतिक्रिया जो प्रतिक्रिया होती है इस रूप में मानी जाती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि सीख ये टाइप में मिस्टेक है आपका, ये सीखने होगा आपका। सीखने की तीव्रता, प्रतिधारण की स्थिरता, वांछनीय तथ्यों को फिर से अभिज्ञ स्तर पर लेकर आना उच्च स्मृति स्तर का जो है यहाँ पर मुख्य लक्षण होता है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है कि सीखने की तीव्रता और प्रतिधारण की स्थिरता जो है वांछनीय तथ्यों को फिर से अभिज्ञ स्तर पर लेकर आना ही जो है स्मृति स्तर का जो है मुख्य लक्षण यहाँ पर होता है। तो I hope कि स्मृति स्तर आपको क्लियर हो रहा होगा कि आखिर इसमें किस प्रकार का शिक्षण होता है। इसमें चीज़ों को कंठस्थ कराया जाता है, अभ्यास कराया जाता है। इसके पीछे का कारण क्या होता है कि बच्चा जो होता है या उसका मस्तिष्क वो कोरी स्लेट होता है, वहाँ पर कुछ भी अभी नहीं होता है, तो उसमें इंफॉर्मेशन हमें डालना ही है। फिर जब अवबोध स्तर पर हम जाएंगे तो वहाँ पर वो चीज़ों का बोध करना सीखेगा क्योंकि उसके पास कुछ इन्फॉर्मेशन हो जाती है। तो आइए हम अगली स्लाइड को देखते हैं इसमें। अब देखिए इसमें आगे मैंने बताया स्मृति स्तर में ये सारा पॉइंट्स मैंने मेंशन कर रखा है। तो इस स्तर पर मूल्यांकन प्रणाली में मुख्य रूप से मौखिक, लिखित और निबंध प्रश्नों की परीक्षा को सम्मिलित किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो आपका मेमोरी लेवल की टीचिंग होती है इसमें किस प्रकार की मूल्यांकन प्रणाली शामिल की जाती है, तो मौखिक रूप से, लिखित रूप से और निबंध प्रश्नों की परीक्षा को शामिल किया जाता है। इसके साथ ही साथ जो दूसरा पॉइंट मैंने इसमें बताया है, जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, एक मानसिक प्रक्रिया है जो अधिगम धारण, प्रत्यास्मरण व प्रत्याभिज्ञान आदि चरणों से मिलकर पूर्ण होती है। तो याद रखना है कि जो मेमोरी लेवल की टीचिंग होती है, जो शिक्षण होता है, वो एक मानसिक प्रक्रिया के रूप में होता है जो अधिगम, धारण, प्रत्ययस्मरण व प्रत्याभिज्ञान आदि चरणों से मिलकर पूरी तरीके से पूर्ण होता है। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इसमें प्रस्तुतिकरण के क्रम में महत्वपूर्ण बिंदुओं को दर्ज किया जाता है। इसके साथ ही साथ इस स्तर के शिक्षण में विद्यार्थी अधिगम की विषय वस्तु को रटने तक सीमित रहता है, उसे वो समझ नहीं सकता। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ये भी है जो अभी मैंने ऊपर आपको बताया कि जो ये मेमोरी लेवल की टीचिंग होती है, इसमें शिक्षण की जो क्रिया होती है, इसमें विद्यार्थी अधिगम की जो विषय वस्तु होती है, जो अधिगम कराया जाता है, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, वर्णमाला या अल्फ़ाबेट कह लीजिए, कुछ भी, तो उसमें ये क्या करता है, रटने का प्रयास किया जाता है, इसको रटाया जाता है, क्योंकि कोई भी कॉन्सेप्ट या मेमोरी में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं होती तो रटाया जाता है, ये यहीं तक सीमित रहता है। अब उसका मतलब नहीं समझने का प्रयास करता है कि उसका मतलब क्या है। बस अगर बोल दिया जाए कि एक छोटा सा बच्चा है, उसे बोल दिया ये डॉग है, डी फॉर डॉग है, ए फॉर एप्पल है, तो उसे रटता है, वो उसका मतलब बाद में पूछेगा जब चीज़ों का उसे बोध हो जाएगा।
फिर उसे वो समझ नहीं सकता है। तो उम्मीद करता हूँ मेमोरी लेवल ये जो है आपका स्मृति स्तर का शिक्षण किस प्रकार से है ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया कि इसमें किस प्रकार से शिक्षण किया जाता है और इसमें बेसिकली ज्ञान को मस्तिष्क में बैठाने का प्रयास होता है। आ, कोई भी कॉन्सेप्ट होता नहीं है दिमाग में। तो देखिए मैं बार बार एक ही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ मेमोरी लेवल में कि ताकि आपको किसी भी प्रकार का डाउट ना हो। उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं। अब अगला जो हमारा स्तर है वो अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर है, जिसको अंडरस्टैंडिंग लेवल कहते हैं। अब यहाँ पर जो अगला स्टेप हमारा हो गया या लेवल अप कह सकते हैं आप हो गया। पहली क्लास में एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, जैसे कि प्रारंभिक जो क्लास थी उसमें आपको कुछ ज्ञान दिया गया क्योंकि आपके दिमाग में या मस्तिष्क में किसी भी प्रकार का ज्ञान नहीं था। अब आपके पास यानी दूसरी क्लास में जब आप जाते हो तो आपके पास कुछ ज्ञान, कुछ नॉलेज आपके मस्तिष्क में होता है, तो अब चीज़ों का आप बोध कर पाएंगे। अगर आप कुत्ते को देखते हैं तो आप पहले की क्लास में आपने, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ कि आपने जो है पहले की क्लास में आपने जाना कि डी फॉर डॉग होता है, एफ फॉर एप्पल होता है, तो फिर उसके बाद से अब वो चीज़ें अगर सामने आपके आती हैं, कोई फ्रूट आता है घर में कोई लेके आता है, तो आपको पता चलता है ये फॉर एप्पल है, एप्पल मतलब सेब होता है या डी फॉर डॉग, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये था। तो अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर में सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि मॉरिसन ग्रहण स्तर के मुख्य प्रस्तावक हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अंडरस्टैंडिंग लेवल के स्तर के मुख्य प्रस्तावक कौन है, तो मॉरिसन महोदय हैं। देखिए इसमें तथ्यों को न केवल याद रखना बल्कि उन्हें समझना भी है। अब देखिए तथ्यों को हमने पहली क्लास में याद कर लिया, अब उन्हें समझना भी है, ये आपका अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर में होता है। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इस स्तर का उद्देश्य विषयों में दक्षता प्राप्त करने एवं सामान्यीकरण की क्षमता को विकसित करना होता है, यानी कि समझ को विकसित करना है। अब ज्ञान तो आप में या कॉन्सेप्ट या तथ्य तो डाल दिया गया, लेकिन अब उसकी समझ को डेवलप किसमें किया जाता है, अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर की जो शिक्षण होती है उसमें किया जाता है। अब दूसरा जो पॉइंट इसमें है आपका कि सामान्यीकरण का अर्थ है अवधारणाओं, सिद्धांत, संकल्पना, परिभाषाएं आदि को समझने की क्षमता का विकास करना है। बोध का मतलब अगर कोई कॉन्सेप्ट है, कोई सिद्धांत है, कोई थ्योरी है, थ्योरी अलग-अलग विषयों में होती है अपना, चाहे साइंस की थ्योरी हो गई, ज्योग्राफी में बहुत सारे सिद्धांत हैं, समाज विज्ञान के अपने अलग सिद्धांत है, इकोनॉमी के अपने अलग सिद्धांत है, ठीक है। तो उन सिद्धांतों को समझना, उन संकल्पनाओं को समझना, परिभाषाओं को समझना, इस समझ को जो है अवबोध या ग्रहण, ग्रहण शक्ति स्तर का जो शिक्षण होता है उसमें विकसित किया जाता है। I hope कि आपको अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आइए इसमें अगले स्लाइड को देखते हैं। अब देखिए इसमें नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि उदाहरण के लिए न्यूटन के सिद्धांत, शिक्षण के सिद्धांत, संविधान क्या होता है इत्यादि। अब देखिए न्यूटन के सिद्धांत का मतलब बेसिकली एक सिद्धांत को समझने के स्तर पे इन बातों को मेंशन किया गया है अवबोध स्तर में कि न्यूटन का सिद्धांत है एक सिस्टमेटिक नियम बनाया गया है, जिस नियम को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो पृथ्वी के अंदर गुरुत्वाकर्षण बल है वो किस प्रकार से काम करता है। वैसे तो न्यूटन से पहले भी पेड़ रहे होंगे, बहुत सारे फल पेड़ से गिरे भी होंगे, तो सबको तो बोध नहीं हुआ कि नहीं पृथ्वी के अंदर कोई ऐसी गुरुत्वाकर्षण नाम की शक्ति है जिसकी वजह से ऊपर की सारी वस्तु जमीन के तरफ आ रही है। तो I hope कि ये आपको समझ, तो न्यूटन ने एक नियम बनाया और उस नियम को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अच्छे तरीके से गुरुत्वाकर्षण बल को समझ सकते हैं। शिक्षण के भी कई सारे सिद्धांत हैं, अगर आप इन शिक्षण के सिद्धांतों को अच्छे तरीके से फॉलो करते हैं तो आप शिक्षण को और भी नेक्स्ट लेवल पे या बेहतर तरीके से कर सकते हैं। संविधान क्या है इत्यादि जो है आपका ये बेहतर एग्जाम्पल है अवबोध या ग्रहण जो शक्ति स्तर का है टीचिंग उसका। I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट इसमें कि यह छात्रों के बौद्धिक विकास के लिए अधिकतम अवसर प्रदान करता है। जो छात्र का बौद्धिक विकास है उसके लिए जो ये अवबोध स्तर आपका होता है, अवबोध स्तर का शिक्षण, वो ज़्यादातर अवसर प्रदान करता है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें कि यह शिक्षक और शिष्य दोनों के लिए तथ्यों को आत्मसात करने हेतु सक्रिय भूमिका प्रदान करता है। तो याद रखना है कि अवबोध स्तर में शिक्षक और शिष्य दोनों के लिए तथ्यों, जो तथ्य हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, जो थ्योरी है, उसको आत्मसात करने की सक्रिय भूमिका प्रदान करता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि मूल्यांकन प्रणाली में मुख्य रूप से निबंध प्रकार के प्रश्न, लघु उत्तरीय या वस्तुनिष्ठ प्रश्न सम्मिलित किए जाते हैं। तो याद रखना है कि अवबोध स्तर की जब शिक्षण हो जाता है तो उसके बाद जो मूल्यांकन आपका किया जाता है, मूल्यांकन प्रणाली की जाती है, तो उसमें आपको निबंध प्रकार के प्रश्न दिए जाते हैं और लघु उत्तरीय प्रश्न दिए जाते हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है शामिल करके आपका मूल्यांकन किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ अवबोध स्तर आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। सबसे पहले हमने स्मृति स्तर देखा, जिसमें हमारे अब छात्र का जो दिमाग है या जो शिक्षार्थी का दिमाग है पूरी तरीके से आ, कोरा रहता है, जिसमें हम इंफॉर्मेशन को डालते हैं, चीज़ों को रटाते हैं, अभ्यास कराते हैं। फिर उसके बाद से नेक्स्ट जो आपका स्तर आता है वो अवबोध या अंडरस्टैंडिंग लेवल का आता है, जिसमें हम चीज़ों को समझना, बोध करना जो है शुरू करते हैं। फिर उसके बाद से अब हम आगे जो लास्ट हमारा स्तर है शिक्षण का वो है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल यानी कि चिंतन स्तर, उसको भी देखते हैं। अब इस स्लाइड में जो है हम चिंतन स्तर जो आपका है शिक्षण का उसे देखेंगे, जिसको इंग्लिश में रिफ्लेक्टिव लेवल कहते हैं। अभी पीछे मैंने आपको बताया। देखिए सबसे पहले मैं बता दूं कि इसके जो प्रस्तावक हैं वो हंट महोदय हैं। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि यह शिक्षण का उच्चतम स्तर है, स्मृति स्तर एवं ग्रहण शक्ति स्तर दोनों इसका आधार हैं। तो याद रखना है कि शिक्षण का जो सबसे चरम कह लीजिए, सबसे उच्चतम कह लीजिए या सबसे शीर्ष का जो स्तर होता है वो चिंतन यानी कि रिफ्लेक्टिव लेवल होता है, क्योंकि आपके पास नॉलेज आपके मस्तिष्क में डाल दिया गया, उन नॉलेज का बोध भी आपको हो गया, अब उनका इस्तेमाल कैसे करना है या उसके बारे में मतलब चिंतन कैसे करना है, ये आपका लास्ट जो स्तर होता है इसमें आपके आ, मतलब इस प्रकार की शिक्षण की जाती है।
देखिए अब जो नेक्स्ट पॉइंट इसमें है, यह शिक्षण का समस्या केंद्रित दृष्टिकोण है, यानी कि अब सारी इंफॉर्मेशन आपके पास है, अगर आपकी कोई प्रॉब्लम सामने क्रिएट होती है तो अब आपको उसका समाधान ढूंढना है। इस स्तर पे ये जो है आपको बताया जाता है, सिखाया जाता है। फिर उसके बाद से नेक्स्ट जो पॉइंट आपका है कि कक्षा का वातावरण मुक्त और स्वतंत्र होता है, क्योंकि एक एक समय सीमा होती है जिसमें आपको नियम, रूल रेगुलेशन के अंदर जो है बांध कर रखा जाता है ताकि आप डिसिप्लिन में रह के चीज़ों को सीख सकें। लेकिन एक लेवल आता है आपके शिक्षण का या शिक्षार्थी जीवन का, जहाँ पर आप बहुत अपने शीर्ष जो शिक्षा ग्रहण करने के जो शीर्ष आपका सीमा है या स्तर है वहाँ तक पहुँच जाते हैं, जहाँ पर आपको मुक्त वातावरण मिलता है अध्ययन करने का और स्वतंत्र पूरी तरीके से एनवायरनमेंट आपका होता है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो रहा होगा, जिसमें रिसर्च स्कॉलर आप कह सकते हैं, जहाँ पर वो नए तथ्यों का सृजन करते हैं, रिसर्च करते हैं, तथ्यों की जाँच परख करते हैं। आई थिंक आपको क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट जो पॉइंट आपका है कि यह स्तर विचारशील स्तर की शक्ति को विकसित करता है ताकि शिक्षार्थी तर्क और कल्पना के द्वारा सफल एवं सुखी जीवन की समस्याओं का समाधान कर सके। अब देखिए, कोई अब रिसर्च दो तरीके से किया जाता है, ये आप सभी को पता है। जो शोध कार्य होता है, ऐसे तो होता नहीं है कि हम अपना मतलब किसी भी काम में व्यस्त हैं और अचानक से हमारा मन किया तो सब कुछ खोजबीन करने लगे, ऐसा नहीं होता। या तो प्रॉब्लम कोई क्रिएट हो जाती है तब जो है रिसर्चर जो है शोध शोधार्थी जो होते हैं वो रिसर्च करते हैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, या नए ज्ञान के सृजन के लिए जो है शोध या रिसर्च किया जाता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, दो कारणों से जो है यहाँ पर रिसर्च किया जाता है, एक तो समस्या समाधान के लिए, दूसरा आपका होता है नए ज्ञान के सृजन के लिए। तो आई होप कि आपको क्लियर हो रहा होगा कि चिंतन या विमर्शी स्तर में किस प्रकार से शिक्षण होता है। ये आपका शिक्षण का लास्ट कह लीजिए या शीर्ष कह लीजिए या अंतिम स्तर होता है, जिसमें आपके पास नॉलेज भी आ जाती है, उसका बोध भी हो जाता है, उसके बाद से आपको चिंतन करना होता है, समस्या केंद्रित दृष्टिकोण इसमें आपको अपनाना होता है, कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो उसका सॉल्यूशन आपको ढूंढना होता है। इसमें जो क्लासरूम है उसका वातावरण मुक्त होता है, यानी किसी भी प्रकार की आपके पास बंदिशें नहीं होती हैं। अध्ययन का जो स्वरूप होता है आपका वो स्वतंत्र होता है चीज़ों को, क्योंकि आपके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मस्तिष्क में आ जाती है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं। अब देखिए इसमें नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इस स्तर पर छात्र समस्याओं के निवारण हेतु अनुसंधान भी कर सकते हैं। अभी देखिए इसके बारे में मैंने अभी ऊपर आपको बताया कि ये रिसर्च भी आप इस स्टेज में कर सकते हैं, क्योंकि आप शिक्षण के एक वो अपर लेवल पे आ चुके हैं जहाँ पर आपके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। तो नए ज्ञान को अगर जानना चाहते हैं, नए ज्ञान को, तो उसके लिए आपको रिसर्च करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने अभी बताया कि रिसर्च दो कारणों से आप कर सकते हैं, एक समस्या समाधान के लिए, दूसरा नए ज्ञान के सृजन के लिए। नेक्स्ट जो पॉइंट आपका है कि परीक्षा के लिए मुख्यतः निबंध प्रकार के प्रश्न उत्तरों का उपयोग किया जाता है। तो अगर आपका जब भी परीक्षा हो या मूल्यांकन किया जाता है इस स्तर का, तो इसमें आपको निबंध प्रकार के प्रश्न उत्तर जो है दिए जाते हैं। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट इसमें कि निबंध परीक्षा के साथ साथ मनोवृत्ति, विचार एवं भागीदारी को भी मूल्यांकन के लिए प्रयोग किया जाता है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है।
फिर नेक्स्ट जो इसमें पॉइंट है कि शिक्षण पाठ्यचर्या एवं पाठ्यक्रम के अनुसार होता है, यानी शिक्षण का जो कार्य है एक पाठ्यचर्या होता है, एक निश्चित सिलेबस आपका होता है, उसी के अनुसार होता है। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट है इसमें कि पाठ्यचर्या को व्यापक तौर पे शैक्षिक प्रक्रिया के दौरान वांछित छात्र अनुभव प्रदान करवाने के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है कि जो पाठ्यचर्या होता है उसको व्यापक तौर पे शैक्षिक जो प्रक्रिया होती है पूरी, उस दौरान वांछित छात्र के अनुभव प्रदान करवाने के रूप में पूरी तरीके से परिभाषित किया जाता है। जो नेक्स्ट पॉइंट इसमें कि औपचारिक शिक्षा में पाठ्यचर्या बहुत महत्वपूर्ण है, यह शिक्षण व्यवस्था का आधार होता है। जो औपचारिक आपकी शिक्षा होती है, जो सिस्टमेटिक वे में होती है, शिक्षा दो प्रकार की होती है, दो प्रकार से होती है। एक तो औपचारिक आपकी होती है जिसमें आप स्कूल, संस्थान एक सिस्टमेटिक वे में शिक्षा को जो है ग्रहण करते हैं। एक अनौपचारिक शिक्षा होती है जो अपने परिवार, दोस्त, समाज से आप चीज़ों को सीखते हैं। तो I hope कि आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चिंतन स्तर जो है शिक्षण का वो अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। देखिए इसमें कुछ भी डिफिकल्टी नहीं है, एक बार मैं रिकॉल कर देता हूँ स्टार्टिंग से। आज की इस क्लास में हम शिक्षण के जो विभिन्न स्तर हैं उसको मैं आपको क्लियर करा रहा हूँ, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया था स्मृति स्तर का शिक्षण, जिसमें चीज़ों को दिमाग में बिठाने का प्रयास किया जाता है अभ्यास कराकर। फिर उसके बाद से दूसरे नंबर का जो स्तर आता है वो अवबोध स्तर आता है, जिसमें चीज़ों का बोध कराया जाता है, तथ्यों का बोध, क्योंकि आपके पास तो आपको रटा दिया गया कि ये ये चीज़ें होती हैं, अब उसको आपको बोध करना होता है तो बोध करना बताया जाता है। फिर लास्ट में आपका आता है चिंतन स्तर, जिसमें आपके पास नॉलेज भी हो जाती है, उसका बोध भी हो जाता है। अब आपको करना क्या होता है कि समस्या समाधान करने के बारे में इस तरीके का अप्रोच होता है, दृष्टिकोण आपका होता है। कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो उसका सॉल्यूशन भी कर सकते हैं, अनुसंधान कार्य भी आप कर सकते हैं। ये चिंतन स्तर में है। इसमें क्लासरूम का जो वातावरण होता है वो पूरी तरीके से मुक्त होता है। इसके साथ ही साथ आप स्वतंत्र रूप से इसमें अध्ययन कर सकते हैं। इसमें आपको एक पाठ्यचर्या एवं पाठ्यक्रम का अनुसरण करना होता है, उसी के हिसाब से आप अपना अध्ययन कर सकते हैं। तो I hope कि आपको चिंतन स्तर भी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताइएगा, मैं वहाँ पर भी आपको क्लियर करने का प्रयास करूँगा। आइए अब अगली स्लाइड को देखते हैं। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इसमें, मैंने पिक्चर्स लगा रखी थी, उसको मैंने आपको डिस्क्राइब नहीं किया। जैसे देखिए यहाँ पर जो आपका है, जब मेमोरी लेवल की मैं बात कर रहा था तो यहाँ पर एक आपको एक बच्चा दिख रहा होगा जिसको अभी बहुत सारी चीज़ों को सीखना है, जिस इन्फॉर्मेशन को जानना है। फिर उसके बाद से जो नेक्स्ट मैंने पिक्चर्स आपको इसमें दिखा, थोड़ा सा जब छात्र आपका और बड़ा हो जाता है, जो अपर क्लासेस में चला जाता है, तो यहाँ पर चीज़ों का बोध करता है। फिर उसके बाद से मैंने इस जो आपका चिंतन स्तर है उसमें इस प्रकार का पिक्चर लगाया, यानी कि कैसे जो शिक्षार्थी है वो समय के साथ आगे बढ़ता जाता है और नॉलेज को इन्हेंस करता जाता है, अपने ज्ञान को बढ़ाता जाता है और एक लेवल पे वो आता है चिंतन स्तर पे जहाँ पर उसे रिफ्लेक्टिव लेवल की टीचिंग जो है दी जाती है। तो I hope कि आपको ये भी अच्छे तरीके से क्लियर हो। पिक्चर का भी मैंने बखूबी इस्तेमाल किया ताकि आप विजुलाइज करके चीज़ों को रिलेट करके समझें। आइए अब आगे इसमें हम देखते हैं।
अब इस स्लाइड में मैं आपको जो टीचिंग के मॉडल्स होते हैं या मूलभूत प्रतिरूप हैं उसे मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। देखिए, मूलभूत शिक्षण प्रतिरूप यानी कि बेसिक टीचिंग जो है मॉडल्स, यानी टीचिंग के दो मॉडल्स हैं जिसे आपको याद रखना है, यहाँ से कभी क्वेश्चन बन जाता है। देखिए, सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि शिक्षण का व्यापक उद्देश्य है शिक्षा प्रदान करना, लेकिन इस उद्देश्य को प्राप्त करने के मार्ग में अलग-अलग हैं जिनको हम शिक्षण प्रतिरूप कह सकते हैं। याद रखना है, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि शिक्षण का जो व्यापक उद्देश्य है, यानी हर कार्य को करने का अपना एक उद्देश्य है। जैसे कि आप यहाँ पर मान लीजिए UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका उद्देश्य है कि पेपर वन में अच्छा स्कोर करें, इसलिए आप पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं। जब आपका UGC NET क्लियर हो जाएगा तो आप जो है आगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करेंगे, टीचिंग का काम करेंगे, तो कहीं ना कहीं आपका कुछ निश्चित उद्देश्य है, इसीलिए आप उस कार्य को कर रहे हैं। तो याद रखना इस पॉइंट को। तो देखिए, यहाँ पर इसका उद्देश्य जो है शिक्षा प्रदान करना है, शिक्षण का जो व्यापक उद्देश्य है शिक्षा प्रदान करना है, लेकिन इस उद्देश्य को प्राप्त करने के मार्ग जो है अलग-अलग हैं और जिनको हम शिक्षण प्रतिरूप या मॉडल्स के रूप में जानते हैं। देखिए, शिक्षण के दो मूलभूत प्रतिरूप हैं, एक तो प्रशिक्षक केंद्रित एवं एक शिक्षार्थी केंद्रित, जिसको मैंने यहाँ पर मेंशन किया। प्रशिक्षक कह लीजिए, शिक्षक कह लीजिए या टीचर सेंटर मेथड भी इसको बोला जाता है। तो हिंदी में मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि प्रशिक्षक केंद्रित दृष्टिकोण। दूसरा है आपका शिष्य केंद्रित या शिक्षार्थी केंद्रित, इसे आप कह सकते हैं दृष्टिकोण, या जो विधि है या मॉडल्स है आप इसे कह सकते हैं। देखिए, इंग्लिश में भी आपको याद रखना है, इसको टीचर सेंटर मेथड भी बोला जाता है और इसको जो है स्टूडेंट सेंटर्ड मेथड आप कह सकते हैं बोला जाता है। तो एक एक करके दोनों को मैं आपको बता देता हूं। और देखिए, मैं बहुत सहज भाषा में आपको क्लियर कर रहा हूं, अदरवाइज कुछ छूट भी रहा होगा या कुछ आपको दिक्कत भी महसूस हो रही हो तो आप निसंकोच जो है मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आइए इसमें आगे देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम जो प्रशिक्षक केंद्रित शिक्षण विधि है, यूँ कह लीजिए टीचर सेंटर्ड जो मेथड है उसे जान लेते हैं। तो देखिए, यह शिक्षण का परंपरागत दृष्टिकोण है, यानी शुरू से जब भी टीचिंग स्टार्ट हुआ होगा तब से जो है ये आपका मॉडल्स चलता आ रहा है, प्रतिरूप का इस्तेमाल किया जा रहा है शिक्षण के लिए, जो प्रशिक्षक केंद्रित शिक्षण है। देखिए, इसमें शिक्षक का शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, गति, सामग्री, प्रविधि पर पूर्ण नियंत्रण होता है। यहाँ पर कॉमा देना चाहिए, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की गति, सामग्री, प्रविधि पर पूर्ण नियंत्रण होता है और शिक्षार्थी सीखने के लिए पूर्ण रूप से शिक्षक पर आश्रित होता है। अब जैसे कि बात की जा रही है टीचर सेंटर्ड मेथड, यानी कि अगर क्लासरूम है तो उसके सेंटर में शिक्षक है। अब शिक्षक जैसे चाहेगा छात्र को सिखाने का प्रयास करेगा, शिक्षक के अनुसार ही छात्र को यहाँ पर सीखना होगा और जो शिक्षार्थी होता है वो पूर्ण रूप से शिक्षक पर आश्रित होता है, इसीलिए इसको टीचर सेंटर्ड मेथड भी कहा जाता है। यहाँ पर जो है छात्रों को कैसे सीखना है, कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, उसको कम महत्व दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर शिक्षक जिस प्रकार से चाहे उसी प्रकार से क्लास को हैंडल कर सकता है, छात्रों को सिखा सकता है इस मॉडल्स में। I hope कि आपको ये समझ में आ रहा है। ये मॉडल्स का अभी वर्तमान समय में इस्तेमाल नहीं किया जाता है, याद रखना है आपको। वर्तमान समय में जो मॉडल्स आपका चल रहा है वो शिष्य केंद्रित है, यानी कि स्टूडेंट सेंटर मेथड का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि छात्र को केंद्र में रखकर जो है टीचिंग की जाती है। छात्र जैसे सीखना चाहेगा, जैसे भी उसे सुगम सुगम लगेगा कि मैं इस तरीके से सीख सकता हूँ, वैसे ही जो है यहाँ पर टीचर को सिखाना होता है। देखिए, इसमें मैंने बताया है आपको कि शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षण के प्रतिरूप में शिक्षार्थी अधिकतर आत्मनिर्देशित होता है और इस प्रतिरूप में शिक्षार्थी सीखने की गति को स्वयं निर्धारित करता है। शिक्षक का कार्य सीखने के लिए मार्गदर्शन एवं सुगम वातावरण तैयार करना होता है। जो बातें मैंने बताई वही सारी चीज़ें इसमें मेंशन कर रखा है। शिक्षार्थी जो है इसमें आत्म केंद्रित या आत्मनिर्देशित होता है खुद से, और बस शिक्षक का जो इम्पोर्टेंट रोल इसमें होता है वो क्या करना होता है, एक सुगम वातावरण तैयार करना और छात्रों का मार्गदर्शन करना होता है। ऐसा नहीं कि एक जो है हंटर की तरह जो है शेर को जो है अपने हंटर से जो है नचाने का काम करना है, वो आपका टीचर में टीचर सेंटर मेथड में होता था, लेकिन स्टूडेंट सेंटर्ड जो मेथड है उसमें ऐसा नहीं होता। इसमें जो है शिक्षक का जो मेन रोल होता है वो छात्रों का मार्गदर्शन करना होता है और उनको सीखने के लिए उचित वातावरण का निर्माण करना जो है एक शिक्षक का मेन काम होता है आपका teach sorry student centred method में। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यहां पर शिक्षक केंद्रित जो शिक्षण मॉडल है वो भी आपको समझ में आ गया और जो शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षण मॉडल है वो भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर जो है आपका जो ये मैं टॉपिक क्लियर करा रहा था शिक्षण के विभिन्न स्तर, वो पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। अगर नहीं भी समझ में आया तो आप जो है ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक में जो है लिख कर बता दीजिए सर नहीं मुझे समझ में नहीं आया, और कोई समस्या भी हो रही है तो भी आप उसके बारे में बता सकते हैं। देखिए, फीडबैक जब तक आप नहीं देंगे तो ना मैं क्लास को और बेटर बना पाऊंगा, ना मुझे समझ में आएगा कि आ, क्या कुछ आपको असुविधा हो रही है या कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो कमेंट में लिख कर ज़रूर आप बताइएगा ईमानदारी से, कोई कमी भी है क्लास में, कंटेंट लिखने में भी कमी है या कुछ भी आपको लगता है कमी तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आपको लगता है कि कुछ ऐसी सलाह है या सजेशन है जिसको मैं सर को बता सकता हूँ कमेंट बॉक्स में लिखकर, तो उससे जो वीडियो की क्वालिटी है या कंटेंट की क्वालिटी है या क्लास का जो क्वालिटी है उसको बढ़ाया जा सकता है। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कमेंट बॉक्स में आप अपने सजेशन को दे सकते हैं। इसके साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा ये भी आप बताइएगा, और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे, लगता है कि इसमें कुछ मेहनत की गई है, कुछ आपको मिला है, तो आप हमें अप्रिसिएट करने के लिए जो है यहाँ पर लाइक कर सकते हैं। इसमें कोई चार्ज या खर्च तो लगता नहीं है, फ्री में सारा क्लास मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, तो आप लाइक करके हमें अप्रिसिएट कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो है आप इसे शेयर कर सकते हैं ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ, क्योंकि ये फ्री क्लासेज है और आपको पता है कि प्रिपरेशन के लिए कितने जो है फीसेज होती है अमूमन, ये आप सभी को पता है। और इसके साथ ही साथ चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आपको क्या करना है, प्रेस कर लेना है ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के अपडेट्स को पाने के लिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय।